नमस्कार स्वागत है आपका मेरे सिंपल और गैनिक कार्डेन में आज दोस्तों मैं आपको किसी भी प्लांट से नहीं मिलवाऊंगी आज आपको मैं अपने कुछ बायो एंजाइम से मिलवाऊंगी जो कि मैं घर में बनाती हूं और बहुत जादा अच्छे होते हैं यह हमारे प्लांट्स की हेल्थ के लिए मिट्टी की हेल्थ के लिए मिट्टी की हेल्थ क्या होती है तो अगर मिट्टी उर्वरक होगी तो जो भी हम प्लांट्स लगाएंगे वह अपना तरीके से अपनी ग्रोध कर पाएंगे मिट्टी में फंगस नहीं लगेगी बहुत सारे लोग उसके पहले मैं आपको दिखाँगी मैं चली आपको एक चीज दिखाती हूँ आच को मैं अभी इस बनाया मैंने बनाती रहती हूँ. आहा देखा पो यह बिल्कुल मैं दिखाना चाहती थि आपको आपको यही दिखाना चाहती थी इसको अक्सार लोग क्या करते हैं बायोजाइम बनाते हैं और उसके ढकन को देखें ढकन मैं दिखाऊं कहां उड़के गया मैंने कुछ किया नहीं यह दिखाती हूं यह दिखें यहां ढकन आई इसका जो कैप है वो यहां के इतनी दूर गिर तीसरे दिन इसको जो है हलका सा मितलब सेकंड ही जब अभी मैंने इसको तिन चार दिन हुआ है बनाए हुए केले का है यह सालों साल रखे होते हैं मैं आपको दिखाती हूं मैं पस कई कई साल के दो तो तिन तिन चार चार साल के सब रखे हैं इसको देखो यह तो यह दिख कि इसकी में डर के गोदीद को खूल रही थी सब्सक्राइब निकली कि इसको मैंने उसका भूगत चुकी थी मैं तो इसको मैं रोज अपना डेली खूल रही थी तर दो बॉटल मेने अलग अलग करके मैं आई तो ये होते हैं बायोजाइम होते हैं मैं अभी अपने पुराने वाले दिखा देती हूँ ये तो जो है अभी एक वीक नहीं हुआ है मतलब 3-4 दिन ऐसे कुछ हुआ होगा ये देखिए ये वाले हैं मेरे कई कई साल के हैं तो ऐसा नहीं होता है कि हम जब बनाते हैं रोज रोज हमें उसके ऑकन को को खोलना होता है इसाँ होता है बस यह होते हैं कि शुरू आत मैं जो है रखेस बनती है शुरू के yep में बोत्र के थकन को खोलना मों और इसलिए दो लिटर की बाठल मैं ज्यादा अपना इसमें यूज perpetso तो चलिए आपको मैं बता देती हूं कि मैं किस तरीके से इसको यूज करती हूं तो देखें बहुत कम यूज होता है मेरा तो यह 10 लीटर का है यह केन है जिससे मैं पानी डालूंगी तो उसे साब से मैं इसमें करीब 2-3 डखकन अपना इसमें दे देती हूं लेकिन एक लीटर में दो एमल या फिर तीन एमल वन लीटर में आप यूज करिएगा एक लीटर का बता रही हूं में एक लीटर में दो या तीन एमल मिली लीटर ठीक है जादा नहीं यूज होता है इस प्रे भी कर सकते हैं और मिट्टी में सीधे डाल सकते हैं तो मैं इससे गुलाब में डाले दे हुआ और पहलाग में यह दाले दे रही हूं वीए और भुट सबसे ज्यादा में कप्षा अधरा बर्सात को में इसे गुलाभ सारे, तो यह सारी काुशमी धती हैं, देखें क्या होता मिट्री। मित्टी में वित्ते हैं की फाइसे माइक्ष कोस्तव number करते हैं, ऐसी ऊपने पहुतष 3 साहरे कazing with my मेंशा से मैं वीडियो बश्राइट नहीं कोई रहते हैं कोई जरूरत नहीं पड़ती है तो पस यहीं सारे चीज़ों करते हुआ हाँ मैंने एक पहले बनाए हुआ था काफी टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था इसका बाइएंजाइम का तो अगर आप कहेंगे तो मैं दुबारा ऐसा बना दोगी को कि ऐसा कुछ नहीं है तो बना बना के रखते हो और दोस्तों इसका यह भी नहीं कि सिर्फ प्लांट्स में यूज होना है इसका तो यह कि आप ख्लीनिंग घार में जैसे हम लोग सफाई फाई करते हैं पूछाऊचा करते तो इसमें थोड़ा सा इसको मिक्स करके अपना घर में क क्लीनिंग भी कर सकते हैं तो वह बहुत सारी उसें इसके तो और बड़ी अच्छी खुश्बू भी रहते हैं जैसे नीपू के चलके हिलकेस में रहते हैं अगर और कुछ जादा लगता भी नहीं है थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा से सबज्यों के चलके हिलके पानी हो यह बस तो यह हो गया और एक चीज़ चले मैं आपको बताओं मेरे से कही लोग पूछते हैं कि मैं फर्टिलाजर जब हम बनाते हैं तो उसको हम कितने दिनों के लिए रख सकते हैं बच जाए तो कितने दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं यही अंतर हो जाता है जैसे हमने यह बनाया हुआ है यह अभी तो दो चार दिन पहले मैंने बनाना पील का बनाया था उसको तो सब दे दिया सब खतम अतम हो गया यह वी किसी चीज़ का ही है यह प्याज वाला ही है तो बस फर्टिलाइजर तो मैं उतना ही बनाती हूं जितना में मुझे यूज करना रहता है औ यह भी आपको मैंने इसकी बॉटल कोल के दिखाई इसमें तो किया था कि जो बनाना है थोड़े से बहुत जादा पक गए थे तो मैंने का अच्छा लोगा उसको फिर इसी में हीूज कर लेते हैं और यह अधर सबजियों की नीम की पत्तियां वोतियां डाल के बना ले तो यह मतलब बहुत ही ऐसी ऐसी चीजें हैं कि सारी चीजें सारे पोशक तत्व हमारे प्लांट्स को मिलते रहते हैं मतलब नाइट्रोजन पोटैशियम फोस्फोरस वो तो मिलता ही है लेकिन इसके अलावा कैलशियम है जिंक है आयरन है मैंगनेशियम है पता नहीं कितने तो उब ख़ते हैं जो यह होता है उद्धियम फोटोजन फोटो संथेसिस का जो कारिय हो उनका होता है पत्तियों का जो खाना अच्छे से बनाएंगी दूप निकले हैं तो ब्लांट अपने आप धी अच्छा ग्रोथ होगा तो यह है मुझे लगा आज आपके साथ इसको कई बार लोग पुछते हैं कि फर्टिलाइजर में बच गया है तो उसका क्या करें तो आप चाहिए आप उसको जो है पांसाथ दिनों में दस तिनों तक हताम कर दिजे क्या स्टोर करना इस तोर करना है तो इस तरीके से आप बायों इंजाइन बना करके तब करिये और फर्ट क्यानिक फर्टिलाजर के उसमें ऐसा कमन्ट जरूर रहाता है तो चलिए मैं पुछ हलते हलते मेरा यह तोड़ा सा दिखा दूं यह इस्टिंग ऑफ पर्ल्स मैंने लगाया था खराया तो खरीदा तो यह दिखिए इस पर क्रोश शुरू होगी चुटी-चुटी से दाने नए निकले हैं तो जब थोड़ा सा सक्कुलेंट है ना और यह सब लगाये थे मैंने थोड़ा बहुत मेरे कुछ एक्चुली क्या हुआ कुछ सारे ना वीडियो उसमें से ना डिलीट हो गए लेकि फिर भी मैं बनाऊंगी इन्फोर्मिशन आपको सप्पोर्टिंग स्वा बाइ